गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम लोग शब्द का जो अर्थ के आधार पे भेद है, उसके बारे में जानेंगे। तो अर्थ के आधार पर शब्द के छह प्रकार होते हैं। एकार्थी शब्द, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द या विपरीतार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द और श्रुति संभिन्नार्थक शब्द। तो यहाँ हम लोग पहला भेद जानेंगे, एक, एकार्थी शब्द, यानी एक अर्थ वाला शब्द। जिन शब्दों का एक ही अर्थ हो, उसे एकार्थी शब्द कहते हैं, जैसे मित्र, घर, गंगा, नदी, पुस्तक आदि। दूसरा भेद है, दूसरा प्रकार है पर्यायवाची शब्द। इसे समानार्थी शब्द भी कहते हैं, पर्यायवाची शब्द को। तो जिन शब्दों का समान अर्थ हो, उसे पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहते हैं। जैसे हवा शब्द है, उसे पवन भी कहते हैं, वायु भी कहते हैं, समीर भी कहते हैं और अनिल भी कहते हैं। ठीक उसी प्रकार धरती शब्द का समान अर्थ धरा, भूमि, वसुधा, वसुंधरा आदि होता है। यानी समान अर्थ प्रकट करने वाला शब्द पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहलाता है। तीसरा भेद है विलोम या विपरीतार्थक या विपरीतार्थी शब्द। तो जिन शब्दों का एक दूसरे शब्द के साथ विपरीत अर्थ प्रकट करते हैं, जो शब्द एक दूसरे शब्द के साथ विपरीत अर्थ प्रकट करते हैं, वह विलोम या विपरीतार्थी शब्द कहलाते हैं। यानी ठीक एक शब्द का विपरीत अर्थ प्रकट करने वाला दूसरा शब्द होता है, वैसे शब्द को विलोम या विपरीतार्थी शब्द कहते हैं। जैसे सुख, तो सुख का विपरीत अर्थ वाला शब्द हुआ दुख, दिन का रात, सुबह का शाम, माता का पिता, भाई बहन, दिन रात, बहुत सारा शब्द है। अब चौथा भेद हम लोग जानेंगे, अनेकार्थी शब्द। वे शब्द जिनके एक से अधिक अर्थ का बोध हो, यानी वैसे शब्द जिसका एक ही अर्थ नहीं हो, एक से अधिक अर्थ को वह शब्द प्रकट करता हो, उसे अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे पत्ता, चिट्ठी, ये दोनों में अगर हम लोग पत्र कहें तो पत्र में ये दोनों शब्द का अर्थ छुपे हुए हैं। यानी पत्र का अर्थ पत्ता भी होता है और चिट्ठी भी होता है। ठीक उसी तरह अर्थ, तो अर्थ का मतलब धन से भी होता है और किसी अभिप्राय से भी, प्रयोजन से भी होता है। पांचवा प्रकार है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यानी वाक्यांश या विभिन्न शब्दों के बदले में जब एक ही शब्द का प्रयोग किया जाता है तो वह इसमें आते हैं। जैसे आप देखोगे इसका परिभाषा कि वह शब्द जो अनेक शब्दों या वाक्यांश के जगह पर प्रयोग किया जाए उसे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहा जाता है। जैसे जो कभी न मरे, तो इतने शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग हुआ है, जो कभी न मरे उसे अमर कहते हैं, यानी अमर। जो साथ पढ़ता हो सहपाठी। इस प्रकार से बहुत सारे उदाहरण हैं। छठा भेद है श्रुति संभिन्नार्थक शब्द। बच्चों, आप जानते हो कि सुनने में एक ही जैसा शब्द का आभास होता है, लेकिन उसमें कुछ बर्तनी से संबंधित अंतर होते हैं और उसी अंतर के कारण उसका अर्थ भी अलग होता है, विपरीत होता है या बिल्कुल अलग होता है। तो वैसे शब्द इसमें आते हैं कि सुनने में एक ही जैसे हो, लेकिन उसमें बर्तनी के कुछ, बर्तनी में कुछ अंतर होता है। वैसे शब्द जो सुनने में एक जैसा ही लगे परंतु उसमें सूक्ष्म अंतर बर्तनी से संबंधित हो तथा उसका अर्थ अलग होता है, तो उसे ही श्रुति संभिन्नार्थक शब्द कहते हैं। जैसे अवधि, यहाँ अवधि का अर्थ होता है भाषा, जबकि अवधि अगर लिखा हो तो उसका अर्थ हो जाएगा समय। इसमें सिर्फ वर्तनी से संबंधित दीर्घिकार और हर्षिकार में अंतर है। ध में, अवधि में जो भाषा के लिए है उसमें दीर्घिकार का प्रयोग किया गया है ध में, और जो समय के लिए है उस अवधि के लिए हर्षिकार का प्रयोग किया गया है। ठीक उसी तरह हर्षिकार से दिन अगर लिखा जाता है, द में हर्षिकार देकर न लिखा जाए तो वह दिन होता है, दिन का अर्थ होता है दिवस। जबकि अगर दिन में दीर्घिकार हो, दी में दीर्घिकार हो और न हो तो दिन का अर्थ होता है दरिद्र दुखी। तो इस प्रकार हम लोगों ने अर्थ के आधार पर शब्द जो छह प्रकार के होते हैं, छहों प्रकार के बारे में हम लोगों ने जाना। अगले वीडियो में हम लोग अगले आधार पर शब्द के भेद के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।